Welcome to the channel paid curriculum. आइए बात करेंगे innovation in education, जो हमारा ऑप्शनल पेपर है उसमें यूनिट थर्ड की जो है Innovative Trends से रिलेटेड है। इसमें some Innovative Trends in teaching, तो टीचिंग में कुछ इनोवेशन किए गए हैं, कुछ Innovative Trends आए जिसके बारे में पढ़ेंगे। कोऑपरेटिव लर्निंग स्ट्रैटेजी जैसे कि पहला था, तो कोऑपरेटिव लर्निंग स्ट्रैटेजी जो है एक सक्सेसफुल टीचिंग स्ट्रैटेजी थी जो एक स्मॉल टीम के लिए जो है ऑर्गेनाइज की जाती थी, जिसमें स्टूडेंट्स की डिफरेंट एबिलिटीज़ के लेवल के अकॉर्डिंग और उनकी एक्टिविटीज़ के अकॉर्डिंग जो है वहाँ पे करिकुलम डिसाइड किया जाता था, था, जाता था और उनकी अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाया जाता था स्टूडेंट्स की। Each member of a team is responsible not only for learning what is taught but also for learning, uh, for helping his or her teammates to learn, thus creating an atmosphere of atmosphere of achievement. तो इस तरह से जो है हर एक मेंबर का जो है <clears throat> कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो अपनी टीम के बारे में टीम मेंबर्स की हेल्प करे और उनको जो है गाइड करे। Cooperative learning is effective in both cognitive and affective. तो कॉग्निटिव, कोऑपरेटिव लर्निंग जो थी वो संज्ञान और अफेक्टिव दोनों ही सोशल और इमोशनल एरियाज़ के लिए भी जो है कैपेबल थी और उनकी लर्निंग और डेवलपमेंट को इंक्रीज़ कर रही थी पीपल्स के। According to the University of Tennessee at Chatan, Chattanooga 1998, cooperative learning is a generic term for various small group interactive interactional pro-, procedures. Characteristics of cooperative learning. तो कोऑपरेटिव लर्निंग की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स थी? ये पॉजिटिव इंटर, इंटरडिपेंडेंस था, इंडिविजुअल अकाउंटेबिलिटी थी इसमें, और फेस टू फेस इसमें जो है इंटरेक्शन को प्रमोट किया जा रहा था। अप्रोप्रिएट कोलैबोरेटिव स्किल्स थी, क्योंकि हर एक टीम, टीम मेंबर जो है दूसरे टीम मेंबर के लिए रिस्पॉन्सिबल था, उसे गाइड करता था। लीडरशिप क्वालिटीज़ थी, डिसीजन मेकिंग था, कम्युनिकेशन था एंड ग्रुप प्रोसेसिंग था। हेट्रोजीनियस ग्रुप्स थे इसमें जो है अलग-अलग तरह के बच्चों के अलग-अलग ग्रुप बना दिए गए थे। इसके बाद है एलिमेंट्स ऑफ कोऑपरेटिव लर्निंग। तो क्या-क्या एलिमेंट्स थे कोऑपरेटिव लर्निंग के? According to James A Duplass 2006 में इन्होंने बताया कि एलिमेंट्स जो है कोऑपरेटिव लर्निंग के टीचर सुपरविज़न था, तो टीचर के सुपरविज़न में बच्चे रहते थे। हेट्रोजीनियस ग्रुप्स बनाए गए थे, अलग-अलग जो है बच्चों के लिए अलग-अलग ग्रुप बनाया गया था। इसके बाद पॉजिटिव इंटरडिपेंडेंस थी, फेस टू फेस इंटरेक्शन था बच्चों में, इंडिविजुअल अकाउंटेबिलिटी थी, सोशल स्किल्स थी बच्चों में जो है स्किल डेवलप की जा रही थी कि सोशली उन्हें कैसे अपने रिलेशनशिप बिल्डअप करने हैं, और ग्रुप प्रोसेसिंग थी, इवैल्यूएशन लास्ट पॉइंट है इसमें। Then types of cooperative learning, तो टाइप्स में हम देखें तो फॉर्मल कोऑपरेटिव लर्निंग थी जिसके बारे में जॉनसन एंड जॉनसन एंड होलोबेक ने बताया है। तो formal cooperative learning consist of students working together for one class period to several weeks. इसमें जो है वो स्टूडेंट्स आते थे जो एक ही क्लास में सेवरल वीक्स तक, मतलब कुछ एक हफ्तों तक जो है काम करते थे। To achieve shared learning goals, और किसी शेयर्ड लर्निंग गोल्स को अचीव करने के लिए, उनको प्राप्त करने के लिए, and complete jointly specific task and assignments, वो साथ में मिलकर जो है स्पेसिफिक टास्क और असाइनमेंट्स को अचीव करते थे, प्राप्त करते थे। इसमें जो है रोल्स बताया गया है, टीचर का क्या रोल होता है फॉर्मल कोऑपरेटिव लर्निंग ग्रुप्स में, तो मेकिंग प्री इंस्ट्रक्शनल डिसीजन ये रोल है टीचर का, explaining the instructional task and cooperative structures, monitoring students learning and intervening, assessing students learning and helping students processes. Then second part है जो इनफॉर्मल कोऑपरेटिव लर्निंग का है। इसमें जॉनसन एंड जॉनसन ने बताया है कि informal cooperative learning consist of having student work together to achieve a joint learning goals in temporary. इसमें जो है स्टूडेंट्स को लगाया जाता था कि वो जॉइंट लर्निंग गोल्स को अचीव कर सकें और एक जो है टेम्परेरी शॉर्ट पीरियड के लिए वो अचीव किया जाता था। Group that ad hoc group that last from a few minute to one class period. Ad hoc group जो था वो कुछ मिनट से लेकर के लिए था और एक क्लास पीरियड के लिए ही था वो। इसके बाद जो है प्रोसीजर बताया गया है इनफॉर्मल कोऑपरेटिव लर्निंग का क्या प्रोसीजर होता है। तो इंट्रोडक्टरी फो, फोकस्ड डिस्कशन ये पहला प्रोसीजर है। Then intermittent focus discussion, closed focus discussion and cooperative based groups, ये जो है प्रोसीजर है इनफॉर्मल कोऑपरेटिव लर्निंग का। इसके बाद जो है स्ट्रेटजी क्या होती थी क्लासरूम में कोऑपरेटिव लर्निंग की, तो थिंक पेयर शेयर स्ट्रेटजी रहती थी इनकी। Think pair share is a collaborative teaching strategy first proposed by Frank Lyman. Frank Lyman के द्वारा ये जो है प्रपोज्ड की गई strategy of the University of Maryland in 1981, 1981 में। The think pair share strategy involves each student in in the group taking 1 minute to formulate a response to the teacher's question, then sharing individual findings with a partner. तो इसमें एक मिनट दिया जाता था टीचर्स से जो है रिस्पॉन्स लेने के लिए, उसके बाद उसको अपने जो है साथियों के साथ शेयर किया जाता था। इसके बाद है जिग्सॉ फर्स्ट और सिंपल जिग्सॉ स्ट्रेटजी जो डिज़ाइन की थी एलियोट एरनसन ने। इसमें जो है चार पर्सन्स इन्वॉल्व होते थे किसी एक टीम के। इसके बाद है third three step in interview strategy. The three step interview strategy through which students initially break into pairs and take turn interviewing one another about an assignment. तो इसमें जो है अलग-अलग असाइनमेंट्स दे दिए जाते थे। देन है नंबर्ड हेड्स टुगेदर स्ट्रेटजी, ये जो है स्पेंसर कागन ने इसको दिया है। नेक्स्ट बात करेंगे एडवांटेजेस ऑफ कोऑपरेटिव लर्निंग। तो कोऑपरेटिव लर्निंग कहाँ कहाँ पे बेनिफिशियल होता है? तो पॉजिटिव स्टूडेंट अचीवमेंट, मतलब स्टूडेंट का जो अचीवमेंट होता है इसमें वो एक सकारात्मक प्रभाव डालता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है। और, अ, स्टूडेंट रिटेंशन, स्टूडेंट्स जो है, अ, याद कर पाते हैं चीज़ों को, रिस्पेक्टेड, अ, होते हैं, सेलिब्रेशन और सोसाइटी के लिए उनमें जो है एक रूपता की भावना आती है। इम्प्रूव्ड रिलेशन, तो रिलेशन इम्प्रूव होते हैं सोसाइटी में। Improved critical thinking skill, cooperative learning जो है क्रिटिकल थिंकिंग को बढ़ावा देती है। ओरल कम्युनिकेशन इम्प्रूव होता है, हाइट, हाइटेंड सेल्फ एस्टीम होता है। देन बात करेंगे डिसएडवांटेजेस ऑफ कोऑपरेटिव लर्निंग की। तो इसमें लॉस ऑफ कंट्रोल, कंट्रोल खो देते हैं, ग्रुप वर्क है या ये एक, तो इसमें कभी-कभी कॉन्फ्लिक्ट्स भी हो जाते हैं। टाइम रिक्वायर होता है क्योंकि कोऑपरेटिव है, इसमें सब लोग पार्टिसिपेट करते हैं। अदर ड्रॉबैक्स भी हैं कुछ इसके। इसके बाद बात करेंगे कंस्ट्रक्टिविज्म में, तो रचनावादियों की बात करते हैं। इसमें द मेन होता है कि the learners contribution to meaning and learning through both in individual and social activities. तो लर्नर इसमें जो है एक मीनिंग और लर्निंग को जो करता है वो दोनों ही तरीक़ों से करता है, इंडिविजुअल एक्टिविटीज़ में भी और सोशल एक्टिविटीज़ में भी। इसको सपोर्ट करते हैं प्याजे, वाइगॉस्की, गेस्टाल्टवादी जितने भी हैं जैसे कोलर, कोपका, कोप्ता और वर्दिम, वर्दिमर और बर्, बर्टलेट करते हैं, बर्नर करते हैं। तो ये सब जो है साइकोलॉजिस्ट इसको सपोर्ट करते हैं। और as well as John Dewey भी इसमें विश्वास करते हैं कंस्ट्रक्टिविज्म में।
जॉन डीवी ने भी यही बताया है। थ्री लैंग्वेज ट्राइपोलर प्रोसेस बताया है उन्होंने एजुकेशन को, जिसमें जो है कंटेंट इन्वॉल्व होता है, करिकुलम यानी कि, और स्टूडेंट और टीचर इन्वॉल्व होते हैं। लर्निंग बाय डूइंग का कॉन्सेप्ट दिया है जॉन डीवी ने। फिर कुछ अजम्पशंस हैं कंस्ट्रक्टिविज्म के, और इसके बाद जो है प्रिंसिपल्स हैं कंस्ट्रक्टिविज्म के। तो ये जो है मल्टीपल रिप्रेजेंटेशन करता है रियलिटी का, नॉलेज कंस्ट्रक्ट होती है इसमें जो है बनाई जाती है, ऑथेंटिक जो है टास्क दिए जाते हैं, रियल वर्ल्ड से जो है इसमें फेस कराया जाता है बच्चों को, डिस्कवरी लर्निंग होता है इसमें, कोलैबोरेटिव एक्टिविटीज़ होती हैं, इंटीग्रेशन होता है और opportunities for for hands on activities के लिए अपॉर्चुनिटीज़ दी जाती हैं। उसके बाद है टाइप्स ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म। तो रचनावाद के क्या टाइप्स हैं? ये कॉग्निटिव कंस्ट्रक्टिविज्म है जिसमें मेनली जो है आपके माइंड से रिलेटेड जो है रचनात्मक क्रियाएं कराई जाएंगी, उसको बढ़ावा दिया जाएगा कॉग्निशन को। देन है रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म। तो radical constructivism represent the opposite end of the constructivist continuum from the cognitive constructivism. तो जो कॉग्निटिव है संज्ञान रचनावाद, उसी का अपोजिट है रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म। देन है सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म। तो social constructivism lies some somewhere between the transmission of knowledge reality of the cognitive constructivist and the construction of the personal and coherent reality of the radical constructivist. तो सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म जो है वो मेनली डील करेगा सोशल ह्यूमन बीइंग से, उनके रिलेशन बिल्डअप करेगा, उनमें एक दूसरे के लिए कोलैबोरेटिव फीलिंग्स को डेवलप करेगा। फिर है इम्प्लीकेशंस ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म। तो ये इम्प्लीकेशंस बताए गए हैं रचनावाद के। उसके बाद फिर है कॉन्सेप्ट मैपिंग। तो कॉन्सेप्ट मैपिंग भी Innovative Trend है एजुकेशन में। अब concept map is a visual organisation. तो कॉन्सेप्ट मैप जो होता है इसमें विजुअली ऑर्गेनाइज किया जाता है, रिप्रेजेंट किया जाता है नॉलेज को, ज्ञान को मतलब दर्शाया जाता है। Show concept and ideas and the relationship among them. तो इसमें जो चीज़ें दिखाई जाती हैं उनमें कॉन्सेप्ट बताया जाता है, आइडियाज़ को दिखाया जाता है और उसमें एक रिलेशन दिखाया जाता है कि इन सब के बीच में क्या रिलेशन है। It is a graphical tool, यह एक तरीके से ग्राफिकल टूल है that instructional designers, engineers, technical writers, other use organise and construct knowledge. A concept map is a type of graphical organizer used to help students organize, represent knowledge of a subject. तो ये जो है ऑर्गेनाइज करता है स्टूडेंट्स की नॉलेज को, उसको रिप्रेजेंट करता है एक ग्राफिकल फॉर्म में। Concept maps begin with a main idea और concept and then branch out to show how the main idea can be broken into specific topics. तो इसमें दिखाया जाता है कॉन्सेप्ट मैप में कि एक आइडिया जो स्पेसिफिक आइडिया है उसको कितने सब आइडियाज़ में तोड़ा जा सकता है, डिवाइड किया जा सकता है। तो ये जो है कॉन्सेप्ट मैप का पूरा मैप है। इसमें बीच में देखिए आप कॉन्सेप्ट मैप दिया गया है, उसके बाद इसकी शाखाओं में बताया गया है कि कैसे कैसे ये वर्क करता है।
देन है फीचर्स ऑफ कॉन्सेप्ट मैप। तो क्या-क्या फीचर्स होते हैं कॉन्सेप्ट मैपिंग के, तो ये कॉन्सेप्ट बिल्डअप करता है, लिंकिंग वर्ड्स और फ्रेजेस, लिंक करता है वर्ड्स को, फ्रेजेस को, प्रपोजिशनल स्ट्रक्चर को बिल्डअप करता है, हायरार्किकल वे में होता है ये, फोकस क्वेश्चन, क्वेश्चंस पे फोकस करता है, क्रॉस लिंक होता है क्योंकि इसमें एक से दूसरे में रिलेशन बताया जाता है। Ways to use concept maps, concept maps को किस किस तरीके से यूज़ किया जा सकता है, तो use as an in class and pre assessment, pre assessment के लिए क्लास में इसको यूज़ किया जा सकता है। Do as a small group activity, इसको स्मॉल ग्रुप एक्टिविटी के रूप में यूज़ किया जा सकता है और होल, अ, क्लास एक्टिविटी के रूप में भी यूज़ किया जा सकता है। फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में यूज़ किया जाता है कॉन्सेप्ट मैप को और ऑर्गेनाइज किया जाता है इसमें रिसर्चर्स को। देन बेनिफिट्स के बारे में बताया गया है कॉन्सेप्ट मैप अगर यूज़ कर रहे हैं उसके बारे में। Then concept map in education, तो एजुकेशन में कॉन्सेप्ट मैप्स का क्या यूज़ है, तो student can use concept mapping to organise and structure new materials. New materials को स्टूडेंट स्ट्रक्चर कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, लर्निंग को इंक्रीज कर सकते हैं, प्लान कर सकते हैं, राइटिंग प्रोजेक्ट्स को, brainstorming new ideas, take notes, create study guides. तो ये सारे बेनिफिट्स हैं स्टूडेंट्स के लिए। देन टीचर्स के लिए, तो टीचर जो है करिकुलम प्लान कर सकता है, एसेस अंडरस्टैंडिंग को एसेस कर सकता है, एक्सप्लेन कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ को एक्सप्लेन कर कर सकता है। देन एजुकेटर्स के लिए भी कुछ जो है इसमें बेनिफिट्स होते हैं, तो वो फोकस क्वेश्चन पे कर सकता है, create a park lots to help student determine what to include in their maps. Then है फिफ्थ Innovative Trend है जो स्टिमुलेशन है, जिसमें मतलब रोल प्ले किया जाता है। Stimulation stand for the pretending to be, मतलब इसमें फीलिंग लाई जाती है, प्रिटेंड किया जाता है, रोल प्लेइंग किया जाता है। It means the imitation of a particular appearance और फॉर्म। इसमें मतलब इमिटेशन किया जाता है, नकल की जाती है कि एक पर्टिकुलर फॉर्म की या अपीयरेंस की। अकॉर्डिंग टू हरमन, हरमन के अनुसार stimulation contains the important parts of but on but not all of reality. मतलब ये पार्ट्स का स्टिमुलेशन होता है, उनकी नकल होती है पर रियलिटी में नहीं होता है। Stimulation do not have to look like the real life counterpart but they do have to act like the real things. मतलब ये रियलिटी तो नहीं होती है लेकिन रियल जैसा ही दिखता है इसमें। देन फ्रिंक के अनुसार डेफिनेशन है और टैंसले के अनुसार डेफिनेशन है, तो स्टिमुलेशन के बारे में ही दिखा दिया गया है। इसके बाद बताया गया है रोल प्ले। तो रोल प्ले होता है स्टिमुलेशन में किसी एक रोल के लिए पर्टिकुलर अपीयरेंस या उसकी फॉर्म में ही काम किया जाता है। देन है advantages of role play. Advantages of role play, तो ये एडवांटेजेस बताई गई हैं कि ये सिंपल होता है, लो कॉस्ट का होता है, इसमें जो है प्रेजेंट किए जाते हैं कॉम्प्लेक्स इशूज़ को, ये हेल्प करता है सेल्फ एस्टीम को, कॉन्फिडेंस को, ये सारे एडवांटेजेस हैं। देन डिसएडवांटेजेस बताए गए हैं, तो इसमें जो है पार्टिसिपेशन किया जाता है उन बच्चों का जो बहुत ज़्यादा शर्म, शर्माते हैं, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है, ये सारे इसके डिसएडवांटेजेस हैं। इसके बाद सिक्स Innovative Trend है रेसिप्रोकल पीयर टीचिंग का। इसमें जो है एक जो है स्थान पर दूसरी शिक्षा को दिया जाता है पेयर के थ्रू, मतलब उनके दोस्तों के through. Peer tutoring is an instructional strategy that consist of students partnership linking high achieving achieving student with lower achieving students. तो इसमें मतलब जो हाई अचीवमेंट वाले स्टूडेंट होते हैं वो लोअर अचीवमेंट वाले स्टूडेंट को गाइड करते हैं, उनके साथ पार्टनरशिप करके उन्हें जो है लिंक किया जाता है। And those with comparable achievement for the structured reading and math study sessions. इसमें जो है स्ट्रक्चर्ड रीडिंग कराई जाती है, मैथ स्टडी सेशंस कराए जाते हैं। तो ये है रेसिप्रोकल पीयर टीचिंग के बारे में। इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं। देन मॉडल बनाए जाते हैं, पीयर ट्यूटोरिंग मॉडल्स हैं। तो क्लास वाइज पीयर ट्यूटोरिंग होती है, सी डब्ल्यू पी टी इसे बोला जाता है। अकॉर्डिंग टू क्लास इसमें डिवाइड किया जाता है। देन है क्रॉस एज पीयर ट्यूटोरिंग, तो इसमें अकॉर्डिंग टू एज जो है कैटेगराइज किया जाता है बच्चों को। इसके बाद है peer assisted learning strategy, P A L S इसमें कहा जाता है। तो इसमें लर्निंग स्ट्रैटेजीज के बेसिस पे बच्चों को इन्वॉल्व किया जाता है। Reciprocal peer tutoring P R T R P T जो है ये है। इसके बाद सेम एज के बेसिस पे जो है बच्चों को कंबाइन किया जाता है, सेम एज पीयर ट्यूटोरिंग इसको कहते हैं। Selection of tutors and tutees, तो इसमें क्राइटेरिया बताया गया है कौन से बेसिस पे जो है सेलेक्ट किया जाता है। मॉडल्स को सेलेक्ट करने के लिए बताया गया है। Training of peer peer tutors, peer tutors की ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज की जाती है। Planning and implementation of peer tutoring programs, तो इनको प्लान कैसे किया जाता है और इम्प्लीमेंट कैसे किया जाता है। इसके बाद है advantages of peer tutoring tutoring, तो इसकी क्या एडवांटेजेस हैं ये बताया गया है। Students receive more time for the individualize learning, इसमें मतलब बच्चे को इंडिविजुअलाइज लर्निंग दी जाती है क्योंकि एक के पास, एक से दूसरे बच्चे के पास जाके पर्सनल उन्हें गाइडेंस किया जाता है। Promote academic and social development को प्रमोट होता है इसमें। देन है student engagement and time on the task increase. Then seventh है innovative trend inter and multi disciplinary approach, तो inter and multi disciplinary approach है जिसमें teacher and researcher are today arguing for for the use of more than one discipline to teach and clar- uh, clarify a concept or an issue by bringing forth the relationship and the contribution of various disciplines for a better understanding of the topic, theme or the content under study. तो इसमें आज के टाइम पे टीचर्स और रिसर्चर दोनों का ही ये कहना है कि काफ़ी सारी जो है डिसिप्लिन्स को इन्वॉल्व किया जाना चाहिए एक साथ में। जैसे कि इसमें दिखाया गया है एक चार्ट के through disciplinary, interdisciplinary and transdisciplinary, interdisciplinary. इसमें जो है बताया गया है कि डिसिप्लिनरी होता है कि इमिटेशन करना, नकल करना किसी के, प्रैक्टिस स्किल्स इसमें बताई जाती हैं। ये मास्टरी होती है और कंटिन्यूटी पे बेस होती है, लगातार चलती रहती है। देन है इंटरडिसिप्लिनरी, तो इसमें जो है रप्चर होता है इसमें, ट्रांसलेशन किया जाता है, सिंथेसिस बनाई जाती है और डाउट्स को लिया जाता है दूसरों के। देन है ट्रांसडिसिप्लिनरी इंट्यूशन होता है, गेसिंग की जाती है इसमें, इंश्योरेंस सेफ्टी प्रोवाइड की जाती है और इसमें जो है इमिटेशन किया जाता है, नकल की जाती है। इसके बाद है अल्टर अल्टरप्रिनेटरी, इसमें इग्नोरेंस होता है। इसके बाद मिस रिप्रेजेंटेशन होता है, अननेचुरल प्रोसेस है ये, एक्सपोइजेशन होता है, मिसफिट सेल्फ डाउट्स। इसके बाद इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच के बारे में बताया गया है। तो ये है इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं यहाँ पे। देन बेनिफिट्स बताया गया है कि इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच अगर यूज़ की जा रही है तो उसके क्या बेनिफिट्स होंगे। देन मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच है, तो multi disciplinary approach involves drawing knowledge from multiple disciplines. इसमें जो है मल्टीपल डिसिप्लिन्स को इन्वॉल्व किया जाता है टू रीडिफाइन प्रॉब्लम, प्रॉब्लम को रीडिफाइन करने के लिए of normal boundary and reach solution based on a new understanding of complex situation, ताकि एक बेटर जो है रिजल्ट पे पहुंच सके, न्यू अंडरस्टैंडिंग पे पहुंचा जा सके। ये जो है अप्रोचेस के बारे में बताया गया है कि मल्टी डिसिप्लिनरी अगर अप्रोच यूज़ कर रहे हैं तो इसमें इंट्रा डिसिप्लिनरी अप्रोच इन्वॉल्व होगी, फ्यूज़न होगा इसमें, सर्विस लर्निंग होगी, लर्निंग सेंटर्स होंगे, थीम बेस्ड यूनिट्स होंगी। So thank you everyone.